नमस्कार दोस्तों, जार्खन सरकार ने अपने छेतरा दिकार में 31 मार्श 2020 तक पुनतया ताला बंदी एठत लॉकडाउन की गोशना की है, ये गोशना ततकाल प्रभाव से लागू हो जाएगी, इस गोशना के लागू होने से किनकिन गतिविदियों पर रोक लगाई गई है वो सुन लिजे, आकस्मिक सेवाओं को छोड़कर राजी सरकार के सभी कार्याले बंद रहेंगे, सभी पदाधिकारी तता कर्मी अपने घर से सरकारी कारियों का निश्पादन करेंगे, परंतु वे मुख्याले का परित्याग नहीं करेंगे, आवशक्ता पढ़ने पर कार् परदान उन्हें कार्याले में बुला सकेंगे, टैक्सी, आटो रिक्षा, बसें, ई रिक्षा, रिक्षा के संचालन सहीत, किसी सारोजनिक परिवहन सेवाओं के परिचालन पर पुर्णितर रोक रहेगी, अपवाद में स्वास्ते की ततकाल आवशक्ता को देखते हुए, अस्पताल तक परिवहन की सुविधा को इससे बाहर रखा जाएगा, सभी दुकाने, व्यवसाईक प्रतिष्ठान, कार्याले, फैक्टरी, गुदाम, साप्ताहिक, हाट वजारादी, संपुर्ण गतिविंदिया बंद रहेंगी, सभी प्रकार के निर्मानकारे ततकाल प्र प्रधारित क्वेरेंटीन की अवधी का कड़ाई से अनुपालन करेंगे, सभी नागरिक अपने घर में ही रहेंगे, बुनियादी आवशक्ताओं की पूर्ति के क्रम में, बाहर जाने पर सामाजिक दूरी के दिसानिर्देशों का अनुपालन करेंगे, इसके साथ जारकंड सरकार ने पहले ही बाहर राजियों से आने वाले बशों की सेवाओं को प्रतिबंदित कर दिया था, साथ ही ट्रेनों के आवागमन को भी प्रतिबंदित कर दिया था जारकंड सरकार में, जिन आवशक सेवाओं को इस प्रतिबंद से बाहर रखा गया है उनमें जो जो है वो विधी विवस्था से संबंदित पदादिकारी या कर्मी से बाहर रखे गए हैं पुलिस स्वास्थ अगनी शमन सेवाएं कारा सेवाएं राशन दुकान रेल हवाई अड़ा यों बस अड़ा के लिए परिवहन जिसके लिए स्थानिये प्रशासन द्वारा विशेस विवस्था एवं दिसा निर्देश निर्गत किया जाएगा बिजली पियजलापूर्ती यों नगरपाली का सेवाएं बैंक, ATM, प्रिंट, इलेक्टरॉनिक यों सोशल मीडिया, टेलीकॉम, इंटरनेट सेवाएं, आईटी आधारित सेवाएं, पोस्टल सेवाएं, खादे आपूर्ती से सम्बंदित परिवहन सेवाएं, खादे दवा यों चेकित सा उपकरन सहित सभी आवश्यक वस्तूओं की इ-कॉमर्स आपूर्ती, खादे पदार्त, किराने का सामान, दूद, फ्रेड, बल, एवं सबजी के परिवहन यों भंडारन की गतिविधियां, टेक अवे या होम डिलिवरी रेस्टोरेंट, हॉस्पिटल, दवा दुकान, चश्मे का दुकान, यों दवा, उत्पादन की गतिविधियां, यों संबंदित परिवहन, पेट्रोल, डीजल, पंप, एवं LPG, CNG, गैस के परिवहन, भंडारन की गतिविधियां, उत्पादन यों निर्मान इकाईयां, जिन्हें निरंतर प्रक्रिया की आवश चक्ता होती है, उपायुक्त से हनुमती प्राप्त करने के उपरांत अपनी गतिविधियां चालू रख सकते हैं, इन सभी इकाईयों को कारे संचालन के दौरान निर्धारित मानकों का पालन करना होगा, राजी सरकार द्वारा विशेस आदेश से निर्धारित कोई सेवा, इसके अलावा पांच वेक्ति या उससे अधिक वेक्तियों का जमावड़ा पुनतया निशेद रहेगा, निजी प्रतिष्ठान जो कंडिका दो में वर्नित गतिविधियों के लिए वांचनिये हैं, एवं COVID-19 के रोक थाम के परियासों से संबंधी थे खुले रहेंगे, ऐ उपायोक्त वरिये पुलिस अधिक्छक, पुलिस अधिक्छक, अपर समाहर्ता, अनुमंडल पदाधिकारी, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचला धिकारी एवं नगर निकाय उपरियोक्त निर्नयों को लागू करने के लिए सभी आवश्यक कारवाई करेंगे, स्थानिय पूलिस आवश्यक्ता अनुसार अपना पुन सहयोग संबंदित पदादिकारियों को उपलवद कराएंगे। परियुक्त निर्नयों के उलंगन करने वाले व्यक्ति या प्रतिष्ठान को भारती दंड सहीता 1860 के सिक्षन 188 के तहत दंडनिये होंगे। पीस में दिये गए निर्देश यथावत रहेंगे। तो ये आदेश है जारकंड सरकार का, जारकंड में पूनेतर लॉकडाउन की स्थिती आ गई है, 31 मार्च तक लॉकडाउन रहेगा। आप सभी सुरक्षित रहें, स्वस्त रहें, अपने घर में रहें। और हाँ, इसक अज़ति आते हैं।